Principles of Systematics Module 115, Non-Probability Sampling. Non-Probability Sampling can be divided into two types, quota sampling and purposive sampling. सबसे पहले हम कोटा सैम्पलिंग की बात करते हैं। Quota sampling is similar to the stratified sampling. Stratified sampling हमने प्रोबेबिलिटी सैम्पलिंग की टाइप के तौर पर पढ़ी, जिसके अंदर हमने अपनी पॉपुलेशन को डिवाइड किया into various groups and sub groups based on some specific criteria. अब जो कोटा सैंपल है या कोटा सैंपलिंग है, इसके अंदर भी हम अपनी पॉपुलेशन को डिवाइड करते हैं into various groups and sub groups based on some specific criteria. अब कोटा सैंपलिंग और स्ट्रेटिफाइड सैंपलिंग के अंदर बेसिक डिफरेंस क्या है? बेसिक डिफरेंस यह है कि कोटा सैंपलिंग के अंदर हम अपनी पॉपुलेशन को ग्रुप्स और सब ग्रुप्स के अंदर तो डिवाइड करते हैं, लेकिन उसमें से जब सैंपल सेलेक्ट करते हैं, जब इंडिविजुअल्स को, आइटम्स को सिलेक्ट करते हैं, तो वो रैंडम बेसिस के ऊपर नहीं करते। जबकि जो स्ट्रेटिफाइड सैंपलिंग है उसके अंदर हम मुख्तलिफ ग्रुप्स बनाते हैं, मुख्तलिफ स्ट्रेटा बनाते हैं और उसके बाद उस ग्रुप्स में से, उस स्ट्रेटा से जब हम इंडिविजुअल सेलेक्ट करते हैं वो रैंडम बेसिस के ऊपर करते हैं। यहाँ पे बायसनेस नहीं है, यहाँ पे पर्सनल चॉइस नहीं है। जबकि जो कोटा सैंपलिंग है यहाँ पे हम ग्रुप बनाने के बाद उसमें से जो इंडिविजुअल सेलेक्ट करते हैं अपनी मर्जी से शामिल करते हैं, इसके अंदर बायसनेस का कंपोनेंट शामिल होता है। इसी तरीके से दूसरी जो टाइप है पर्पोसिव सैंपलिंग। पर्पोसिव सैंपलिंग जो है ये Non-Probability Sampling की दूसरी टाइप है। इसके अंदर जब हम एक सैंपल सेलेक्ट करते हैं तो सैंपल सेलेक्ट करते वक्त हम एक्सपर्ट ओपिनियन या जो पर्सनल प्रेफरेंस है उसका इस्तेमाल करते हैं। फॉर एग्जाम्पल, जब हम मार्केट के अंदर जाते हैं, हम मार्केट में से एक कार परचेज करना चाहते हैं। अब अगर हम एक ऐसी मार्केट के अंदर जाएं जहां पे मुख्तलिफ किस्म की पुरानी कारें हैं, उसमें से हम कोई एक कार सेलेक्ट करना चाहते हैं, तो अगर हमारा एक्सपीरियंस नहीं है।
और हम वहां जाकर कोई कार सेलेक्ट करते हैं तो ये पॉसिबिलिटी है कि देखने में वो गाड़ी बहुत अच्छी हो, लेकिन जब आप उसको घर लेके आएँ कुछ दिनों के बाद वो सही तरीके से परफॉर्म ना करें, तो उस सूरत में हमें लॉस हो सकता है। उसके बजाय अगर हम अपने साथ कोई एक्सपर्ट पर्सन लेके जाएं तो वो जो एक्सपर्ट पर्सन जो कि मैकेनिक है, जो कि कारों को अच्छे तरीके से समझता है, जब वो हमारे साथ जाएगा तो वो कार खरीदने से पहले उसका ठीक तरीके से मुआयना करेगा, उसके इंजन के बारे में मालूमात हासिल करेगा, उसको चला के देखेगा और अपने एक्सपर्ट ओपिनियन की बेस के ऊपर हमें वो जो गाड़ी रिकमेंड करेगा, अगर हम वो परचेज करेंगे तो बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि हमें नुकसान ना हो। इसी तरीके से एक अगर हम सिंपल एग्जांपल लें, अगर हम एक मंडी के अंदर चले जाएं और वहां जाकर हम वाटरमेलन्स खरीदना चाहते हैं, तरबूज खरीदना चाहते हैं। फॉर एग्जांपल वहां बहुत सारे ट्रक्स हैं, हम उनमें से कोई एक ट्रक परचेज करना चाहते हैं। अब अगर हम अपनी मर्जी से, हमारा एक्सपीरियंस नहीं है, हम उसमें से कोई भी एक ट्रक रैंडमली खरीदते हैं, जब उसको लेके आते हैं, बाद में जब उसकी सेल स्टार्ट होती है तो पता चलता है कि उसमें से ज़्यादातर जो वाटरमेलन्स हैं वो ख़राब हैं या अभी कच्चे हैं, तो इस सूरत में हमें बहुत ज़्यादा लॉस हो सकता है। लेकिन अगर हमारे साथ कोई एक्सपर्ट पर्सन मौजूद है तो वो एक्सपर्ट क्या करेगा, वो हमारे साथ जाएगा, वो उस ट्रक के ऊपर चढ़ेगा और रैंडमली उसमें से कुछ सैंपल्स को सिलेक्ट करेगा और उसको बजा के देखेगा, उसकी आवाज़ की बेस के ऊपर वो अंदाज़ा लगाएगा कि इस पूरे ट्रक के अंदर जो वाटरमेलन्स हैं वो ठीक हैं या उसको परचेस करने से एंड नतीजे में हमें फ़ायदा होगा या नुकसान होगा। इसी तरीके से जब कोई भी कंपनी कोई एम्प्लॉयज़ जो है उनको हायर करना चाहती है तो वो जो एक्सपर्ट ओपिनियन है, जो कि इंटरव्यूज कंडक्ट करते हैं, उनकी राय के मुताबिक जो इंडिविजुअल्स हैं उनको सिलेक्ट करते हैं। तो यहाँ पे भी जो पर्सनल प्रेफरेंस जो है शामिल है, यहाँ पे जो सिलेक्शन है वो रैंडम नहीं है। तो इस किस्म की जो सैम्पलिंग है जहाँ पे एक्सपर्ट ओपिनियन या पर्सनल प्रेफरेंस शामिल हो जाए, तो इस किस्म की जो सैम्पलिंग है इसको Non-Probability Sampling कहते हैं।